हलो डियर वेलकम बैक टू मैं चानल मैं पूनम आपका सौगत करते हूँ मेरे चानल स्पृच्छलेटी एक डिवाइन मार्क 1111 में आज का वीडियो होने वाला है आपके लिए बहुत खास क्योंकि आज हम बात करेंगे उंडेट मस्कुलाइन के बारे में हम जानते हैं कि कभी-कभी मस्कुलाइन एनरजी फीमेल बाडी में भी हो सकती है और फेमिनाइन एनरजी मेल बाडी में भी हो सकती है तो आपके केस में क्या सिनारियो है यह आप अपने आप से देख लेना तो चलिए जो उंडेट मस्कुलाइन होते हैं जिनके अंदर बहुत उन्हें जो emotion उनके सरपे आते हैं वो कभी भी उनके उनको feel नहीं करना चाहते है और नहीं उससे गहराई में जाना चाहते है क्योंकि जो unden masculine होते है वो उनके जो deep emotion भी होते है तो उन्हें कभी भी accept नहीं करते वो अपनी feminine energy को भी soul level से देखना या उसे connect होने से भी वो इंकार करते मतलब accept नहीं करते क्योंकि हम जानते है कि soul level से connect होने के लिए आपको 3D से cut up होना पड़ता है अपने उपर काम करना पड़ता है और यहीं वज़ा होती है कि जो unden masculine होते है उन्हें ये रोकता है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा 3D में रहते है इसलिए तो हम कहते है कि masculine mind मतलब mind चलाते है वो logical होते है वो emotion को नहीं समझते है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा 3D में रहते है और 3D में रहना उन्हें अच्छा लगता है क्योंकि वो जो देखते हैं उसी को सच मांते हैं उन्हें सा लगता है कि जो सामने वही सच है और जो मैं कर रहा हूँ वही बिल्कुल सही है क्योंकि ego भी होता है और वो logical भी होते है तो मतलब 3D से कोई existing नहीं करता उनके लिए कुछ तो यही under masculine के दिमाग में चलता है और इसलिए बहुत कम masculine हम देखते है कि spiritual होते है इतना होने के बाद भी अगर कोई masculine spiritual होने के बाद भी वो इस connection को जल्दी नहीं समझते क्योंकि वही होता है कि वो 3D से बहुत ज़्यादा attach होते है जो under masculine होते है या फिर जो भी masculine होते है उनको उनका comfort zone से बाहर निकलने का बहुत ज़्यादा डर रहता है इसलिए होता है कि वो अपने higher self से जुड़े नहीं होते है और higher self से जुड़ना मतलब अपने उपर काम करना होता है अपना inner work करना होता है और ये सब बाते उन्हें डरा देती है इसलिए तो वो ये twin flame जो हमारा connection होता है इसकी जो intensity है इससे वो डर कर भाग जाते है क्योंकि वो इसे accept करना ही नहीं चाहते वो किसी चीज को fill करना ही नहीं चाहते इसलिए वो बहुत ज़्यादा डर की energy से fear की energy से operate करते होती है तो इसका भी डर masculine को रहता है ठीक है जो उन्डर masculine होते है वो हमेशा choose करते है पैसो को वो बहुत ज़्यादा पैसो के पीछे दोड़ना पसंद करते है बजाए इसके कि वो अपनी आत्मा से जूड़कर अपनी harmonious health को build करे यही कारण होता है कि masculine की financial condition हमेशा खराब रहती है वो आर्थिक रूप से आगे burn नहीं सकते इसलिए उनके जो life में बहुत ज़्यादा problem होती है stuckness होती है और वो कभी-कभी तो बहुत ज़्यादा helpless भी feel करते है hopeless भी feel करते है under masculine को हमेशा ऐसा लगता है कि उन्हें healing की क्या जरूरत है उनके पास तो सब कुछ है जैसे कि उनकी वाइफ, उनके बच्चे, उनका परिवार, उनका जॉब, उनका घर जो भी 3D की चीज़े है उन्हें इसा लगता है कि ये सब मिल गया तो मतलब और किसी चीज़ की क्या जरूरत है तो उन्हें ऐसा लगता है कि उनका जो goal होता है यही सब मेरे goal में आता है और ये पूरा हो चका है तो इसलिए उन्हें ऐसा लगता है कि आव life में सब कुछ है तो healing की क्या जरूरत है जो unded masculine होते है वो अपनी sacred sexual energy का use खेलने में करते है या फिर thrill को feel करना या दूसरों से connection बहुत ज़्यादा multiple affair में होना इन सारी जैसे के addiction इन सारी चीज़ों में वो अपनी sacred sexual energy को use करते है ये इसलिए होता है कि जो उनकी sexual energy होती है वो shallow हो चुकी होती है और इसलिए उनके जो emotional होते है emotion होते है उनकी जो heart की deepness होती है उसको समझने के बज़ाए love को समझने के बज़ाए वो एक lust और एक greediness के energy में चले जाते है उनकी sexual energy एक lust का स्थान ले लेती है एक greediness का जगा ले लेती है unded masculine होते है उनके life में वो किसी भी proper direction में बहुत देर तक बहुत long लंबा नहीं चल सकते क्योंकि उन्हें कभी भी अपने life में satisfaction नहीं मिलेंगा हम जानते हैं कि उन्हें जब तक वो अपने feminine energy से connect नहीं होंगे उनके life में किसी भी प्रकार का satisfaction नहीं होंगा तो वो अपने जो root चक्रा होता है उससे वो जुड़े नहीं होते तो इसलिए अपने life में वो हमेशा stuck रह जाते हैं और एक ही loop में वो बार-बार घूमते रह जाते हैं देखे हम जानते हैं कि healing के लिए हमें change को स्विकारना पड़ता है हमें grow करना पड़ता है surrender में आना पड़ता है अपने अंदर जाना पड़ता है और इनी सारी चीज़ों को unden masculine हमेशा refuse कर देते हैं और दुनिया से हमेशा anger की energy में operate करते हैं जैसे उन्हें लगता है कि मैं ऐसा ही हूँ और जो हूँ मैं बहुत सही हूँ वो खुद को बदलने से बिलकुल इनकार कर देते हैं उन्हें change अच्छा नहीं लगता वो surrender के mode में बहुत जतन लग जाते हैं तब masculine का ego shutter होने में तो इसलिए वो एक ऐसे world में जीते हैं रहते हैं जहां उनके लिए सब सही होता है चाहे उनके जो relation होते है वो कितने भी toxic क्यों न हो वो फिर भी उन्हें छोडने को तयार नहीं रहते क्योंकि वो अपने true self से जुड़े नहीं होते है और उन्हें हमेशा एक डर लगा रहता है कुछ खोने का और जो उनका शायद है भी नहीं और उसी चीज़ का उन्हें डर लगता है कि मैं कहीं नहीं खोना दो क्योंकि वो हमेशा एक unknown सी block सी energy से operate करते है उन्डेड masculine authenticity को नहीं जानते वो बस एक जुनून के साथ काम करने पैसा बनाने के लिए हमेशा busy रहते है वो अपनी soul को feel नहीं करते बस त्रीडी में busy रहते है जब भी वो soul की आवाज सुनने की कोशिश करते है तो उनका मायन उन पर हावी हो जाता है क्योंकि हम जानते हैं कि पैन ही soul purpose पे ले जाता है जब तक आपको पैन नहीं होंगा तब तक आप अपनी soul से नहीं जुड़ सकते है ये पैन ही एक रास्ता है कि हम अपने आत्मा की खोज के लिए निकल पड़ते है और इसी दर से हमेशा masculine भागते है डरते है क्योंकि उन्हें ऐसा लगता है कि कही मेरे emotion हटना हो जाए कही मेरा ego हटना हो जाए कही मुझे कही से rejection ना आ जाए जो कि हम जानते है कि जब भी हम twin flame journey में पैर रखते है तो हमसे बहुत सारी चीजे छूटने लगती है बहुत सारा pain होता है बहुत ऐसी चीजे हो जाती है जिसे कि हम जिन्दगी में कभी हमने सोचा भी नहीं होगा बहुत सारे लोगों को माफ करना पड़ता है कि जिसे जिसके बारे में हमने सोचा भी नहीं होगा कि इने भी हमें कभी माफ करना पड़ेंगा लेकिन हमारा जो pain होता है हमें सब कुछ सिखा देता है तो ये सारी चीजे होती है मसकुलाइन इससे भागते है जो उन्डेट मसकुलाइन होते है वो पूरी तरह से accept नहीं करती कि वो सिर्फ सोतंत्र नहीं है वो खुद एक सोतंत्रता है एक दिवाइन मसकुलाइन यूनिवर्स की एक golden light है जिसे surrender होकर खुद को स्वीकारना है खुद से प्यार करना है अपनी feminine energy को अपने अंदर मर्च करना है और हम जानते हैं कि unded होने का सबसे बड़ा कारण ये हमारा समाज होता है क्योंकि हमने हमारे समाज की जो programming की है ऐसी है जैसे कि मर्द को कभी धर्द नहीं होता हमें बच्पन से सिखाया जाता है कि लड़कों को मतलब अब यहाँ पर मैं एनरजी की बात कर रही है न जो मास्कुलेन एनरजी को हम सिखाते हैं कि उनको अपने इमोशन को वेक्ट करने या फिर अपने इमोशन को दिखाने की कोई जरूरत नहीं है यही कारण है कि वो अकसर अपने इमोशन से डरते हैं और फिल करते हैं कि मैं तो लड़का हूँ मैं बहुत स्ट्रांग हूँ मुझे कुछ नहीं होता और में लड़कियों की तरह नहीं रो सकता और लेकिन हम जानते हैं कि डियम भी इमोशनल होते हैं बहले ही वो बताते नही कि हम जानते हैं कि D.M. बहुत इमोशनल होती है तो वो रो कर अपना दर्द, दुख, मतलब आसु के साथ वो हलका फील करती है लेकिन D.M. का हाल तो इतना बुरा होता है कि वो रो भी नहीं सकते हाँ कोई-कोई रोता भी होंगा बट mostly masculine energy अपने emotion को अपने heart के अंदर दबा देती है और यही वज़ा होती है कि D.M. बहुत ज़्यादा own rate होते है feminine के comparison में ठीक है तो कैसे न कि वो रोन की जो feminine energy है अपने ही अंदर suppress हो जाती है और जब हम twin journey में आते हैं जब feminine को अपना काम करना पड़ता है तो जैसे जैसे feminine अपने own clear करती है अपने heart अपने inner child को clear करती है तो उसी तरह उन पर भी काम होते जाता है और आपको इसका असर भी दिखता है आगे चलके ठीक है तो हम देखेंगे आगे sign masculine के जो की wounded masculine को दिखाते है सबसे पहला वो बहुत जादा success के पीछे पैसे के पीछे 3D में matrix चीज़ों के पीछे दोड़ते है सेकंड है कि उन्हें fail होने का डर रहता है उन्हें failure से डर लगता है उन्हें हमेशा डर लगा रहता है कि कहीं मैं ये करूँ तो मैं इसमें fail ना हो जाओ ठीक है इसलिए वो हमेशा एक fear की energy से operate करते हैं चाहे वो रिष्टे हो या फिर काम हो थरड है कि उन्हें हर समय perfect होना होता है और हम जानते है कि अगर आप perfection के पीछे भागोंगे तो life में आप कभी भी खुश नहीं रह पाऊंगे next है कि वो violent और aggressive हो सकते है जब भी आप दोनों का communication हो जाए तो वो तुरन गुसे में याद जोर से बात करने लगे next है कि वो बहुत ज़्यादा cold हो सकते है आप से दूर भी जा सकते है गुसे से फिर है कि वो बहुत ज़्यादा critical और बहुत ज़्यादा judgmental भी हो सकते है जो उंडेड masculine होते है वो हमेशा अपनी दिमाग में stuck रहते है वो हमेशा अपनी दिमाग को follow करते है अपनी दिल की बातों को हमेशा वो निगलेट करते है वो अपनी emotion और heart के touch में नहीं होते है इसलिए उन्हें हम logical DM भी भोलते हैं कभी-कभी masculine revengeful भी हो सकते है ठीक है और सबसे बड़ा sign है कि वो अपने ही feminine energy से अपने ही counter soul से disconnect होते है उनसे वो जूड़ नहीं पाते है क्योंकि वो fear की energy से operate करते है तो ये था unded divine masculine पर एक video होब आपको clear हुआ होगा कि unded masculine कैसे होते है और वो क्यों होते है आज मेरी तबबे थोड़ी खराव है तो please मेरी आवाज में थोड़ा गड़बड है तो ignore कर देना अगर वीडियो अच्छा लगा होँगा तो like करना share करना, channel को subscribe करना मैं कोशिश करूँगी कि इस वाक collective में बहुत ज़्यादा उतल फुतल हो रही है तो मैं आज शाम को नहीं तो सुबब collective current energy पर वीडियो बना कर डाल दूँगी ताकि आपको clarity में गड़बलिस्यों अपना ध्यान रखना